नमस्कार दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स की। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले मार्केट से, जो 24 आवर्स में 4% ऊपर है टोटल मार्केट के 1.79 ट्रिलियन डॉलर। और अगर हम बीटीसी का प्राइस देखें 40,508 डॉलर पर अभी ट्रेड कर रहा है। 24 आवर्स में अगर आप देखें 4.90% बढ़ा हुआ है। मतलब आज के दिन में अगर आप देखें यहाँ पर आज रात को एफओएमसी की मीटिंग होने वाली है और एक फेकआउट अगर आप देखें तो लगातार यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बीटीसी जो कल के दिन में ऑलमोस्ट 38,000 डॉलर पर ट्रेड कर रहा था, यहाँ पर आप देख सकते हैं 39 से लगभग जो प्राइस था वो 41 के अराउंड गया और फिर से यहाँ पर जो प्राइस था वो डाउन में आ गया। मतलब यहाँ पर एक लगभग 2 से 3 हज़ार का जो फेकआउट था वो देखने को मिला। उसके बाद फिर से अगर आप देखें तो यहाँ पर अभी जो बीटीसी है वो 40,504 डॉलर पर ट्रेड कर रहा है। और अगर हम अदर कॉइन्स की बात करें तो वो भी आप देख सकते हैं थोड़े यहाँ पर रिकवर होते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन आज शाम की अगर हम बात करें तो एफओएमसी की मीटिंग में क्या कुछ अपडेट्स निकल कर आती है उसका कहीं ना कहीं इंपैक्ट यहाँ पर पड़ सकता है। shiba 2.85% 24 आवर्स में ऊपर है और 0.000022 डॉलर पर ट्रेड कर रहा है। अगर हम सोल की बात करें 5% बढ़ा हुआ है, एवीएक्स भी यहाँ पर 5% बढ़ा हुआ है। अब बात करते हैं क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स की। तो आते हैं सबसे पहली अपडेट की और जो अभी कंडीशन बनी हुई है यूक्रेन और रशिया के बीच उसी से जुड़ी हुई है। यूएस के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन, वो अब यहाँ पर ट्रेवल करने वाले हैं ब्रुसेल्स के लिए और नेटो का समिट वहां पर होने वाला है। एक मीटिंग है जो नेक्स्ट वीक वहां पर ऑर्गेनाइज होने वाली है और नेटो कंट्रीज से फिर से वो वहां पर डिस्कशन कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप देखें यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट है वो लगातार यहां पर कह रहे हैं कि आप कुछ यहां पर बड़े कदम उठाएं रूस को लेकर, रशिया को लेकर, क्योंकि अभी भी यहां पर जो पीसफुली सॉल्यूशन है वो होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। लगातार यहां पर हमले रशिया के द्वारा किए जा रहे हैं। इस वजह से अगर आप देखें तो यहां पर यूक्रेन के द्वारा ऑलमोस्ट 36 our का जो कर्फ्यू है वो भी लगा दिया गया है उनकी सिटीज में। अब आते हैं अगली अपडेट की ओर जो बाइनेंस से जुड़ी हुई है। Binance now fully licensed by Central Bank of Bahrain to offer new crypto services. जहां पर अगर हम बात करें बाइनेंस की, लगातार अलग अलग कंट्रीज में बाइनेंस ऑपरेट करता हुआ नजर आ रहा है अपनी सर्विसेज को। और यहां पर आप देख सकते हैं जो बहरीन है उनकी जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने यहां पर लाइसेंस प्रोवाइड कर दिया है बाइनेंस को और वहां पर अब वो अपनी क्रिप्टो सर्विस प्रोवाइड करेगा। मतलब यहां पर आप देख सकते हैं एक और कंट्री में बाइनेंस अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करने वाला है। अगर हम बाइनेंस की बात करें यहां पर इसे लाइसेंस मिल चुका है। इससे पहले अगर आप देखें तो यहां पर यह खबरें भी निकल कर आ रही है कि दुबई के द्वारा भी यहां पर इसे लाइसेंस प्रोवाइड कर दिया गया है। मतलब दुबई में भी बाइनेंस अपनी सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड करता हुआ नजर आएगा। अभी तक ऑफिशियली कोई न्यूज ऐसी निकल कर नहीं आई है, लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं Binance has been granted the first licence for global crypto asset provider in the Cooperation Council for the Arab state of the Gulf. जहां पर अरब स्टेट्स मतलब सेंट्रल बैंक ऑफ बहरीन ने यहां पर यह अनाउंसमेंट की है कि बाइनेंस पहला ऐसा एक्सचेंज बन रहा है जिसको यहां पर इनके द्वारा लाइसेंस प्रोवाइड किया गया है और वो अब अपनी सर्विसेज यहां पर प्रोवाइड करने वाला है। अब आते हैं अगली अपडेट की ओर। Ukraine government launches official website for crypto currency donation. जहां पर अभी के समय में अगर आप देखें क्रिप्टो करेंसी का काफी ज्यादा यूज केस जो है वो बढ़ा हुआ है।
अगर हम रशिया और यूक्रेन की बात करें, ये दो ऐसी कंट्रीज है जिनमें अभी वॉर की सिचुएशन बनी हुई है। इस वजह से अगर आप देखें तो उनकी मुद्रा को यहाँ पर अभी काफी ज्यादा नुकसान हो रहा है और वो यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी का यूज कर रहे हैं डोनेशन के रूप में। पेमेंट आप देख रहे हैं काफी सारा डोनेशन यहाँ पर यूक्रेन को दिया जा रहा है और आप यहाँ पर देख सकते हैं यूक्रेन गवर्नमेंट ने यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट्स को भी लॉन्च कर दिया है। अगर आप क्रिप्टो करेंसी में डोनेशन देना चाहते हैं तो यहाँ पर इन्होंने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट को लॉन्च कर दिया है। इसके थ्रू आप यहाँ पर डोनेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से एक अच्छा साइन ये है दोस्तों कि जो भी पैसा सीधा इनके पास जाएगा, गवर्नमेंट के पास जाएगा और वहां से वो इसका यूज कर सकते हैं। मतलब इससे पहले आप देख रहे थे काफी सारे फेक एड्रेस भी यहाँ पर देखने को मिल रहे थे। इस वजह से गवर्नमेंट के द्वारा ये एक अच्छा फैसला लिया गया है और इन्होंने यहाँ पर अपनी ऑफिशियल वेबसाइट को भी शेयर किया है, जिसके थ्रू आप यहाँ पर डोनेट कर सकते हैं। अब आते हैं अगली अपडेट की ओर। India target 700 crypto investors for non payment of taxes. जहां पर रिपोर्ट्स के अनुसार अगर आप देखें तो इंडिया यहां पर लगभग 700 क्रिप्टो इन्वेस्टर्स को टारगेट करता हुआ नजर आ रहा है, जिन्होंने यहां पर क्रिप्टो पर टैक्स प्रोवाइड नहीं किया है। मतलब यहां पर एक अच्छा खासा पैसा यहां से कमाया हुआ है क्रिप्टो ट्रांजेक्शन के थ्रू। आप देख सकते हैं इंडिया के इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा ये आइडेंटिफाई किया गया है 700 से ज्यादा क्रिप्टो करेंसी इन्वेस्टर्स ऐसे हैं जिन्होंने यहां पर टैक्स पे नहीं किया है हाई वैल्यू क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस पर। मतलब जो हाई वैल्यू क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस हुए थे उन पर यहां पर उनके द्वारा पेमेंट नहीं किया गया, उनको ये यहां पर टारगेट करते हुए नजर आ रहे हैं।
तो
अगर हम टैक्स की बात करें तो फर्स्ट अप्रैल से यहां पर टैक्स एप्लीकेबल हो जाएगा। वैसे भी अगर आप देखें थर्टी परसेंट का एक हैवी टैक्स जो यहाँ पर एप्लीकेबल हो जाएगा। और अगर अभी आप देखें लोकसभा का यहाँ पर जो सेशन चल रहा है पार्ट टू, उसमें आप देख रहे हैं काफी सारे डिस्कशन भी हो रहे हैं क्रिप्टो को लेकर, काफी सारे सवाल हैं, उनके जवाब भी वहां पर दिए जा रहे हैं। और अगर हम देखें तो हो सकता है कि यहां पर कोई डिसीजन गवर्नमेंट के द्वारा लिया जाए टैक्स को कम करने के लिए, लेकिन वो उनके द्वारा लिया जाएगा। लेकिन हम यहां पर यह कर सकते हैं कि लगातार ट्विटर पर जो हैशटैग चल रहा है रिड्यूस क्रिप्टो टैक्स का, उसे लगातार ट्रेंडिंग में रखें, लगातार आप डेली वहां पर ट्वीट करें। उसके साथ ही जो पिटिशन चल रहा है क्रिप्टो टैक्स को रिड्यूस करने के लिए, उस पर भी आप साइन करें, उसे भी आप शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ताकि क्रिप्टो की कम्युनिटी का पता चल जाए यहाँ पर गवर्नमेंट को कि क्रिप्टो की कम्युनिटी काफ़ी ज़्यादा बड़ी है और उन्हें यहाँ पर पता है कि अगर वो टैक्स लगेगा तो उन्हें काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने वाला है, तो उसकी उनको चिंता है। क्योंकि अगर आप यहाँ पर गवर्नमेंट को नहीं बताएंगे कि यहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी अगर टैक्स अप्लाई किया जाएगा, तो गवर्नमेंट को इससे कोई लेना देना नहीं होगा, वो यहाँ पर टैक्स लगा देगा। तो हमको यहाँ पर आगे आना पड़ेगा और जो क्रिप्टो टैक्स के लिए पिटिशन चल रहा है उसे रिड्यूस करने के लिए उसको यहाँ पर सपोर्ट करना होगा। और उसके अलावा अगर हम आज रात की बात करें, एफओएमसी की मीटिंग यहाँ पर ऑर्गेनाइज होने वाली है। ऑलमोस्ट अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर मिडनाइट को ये मीटिंग ऑर्गेनाइज होगी। क्या कुछ फैसले यहाँ पर लिए जाते हैं, कितना क्या इंटरेस्ट रेट यहाँ पर बढ़ाया जाता है, कहीं ना कहीं उसका इंपैक्ट मार्केट पर पड़ सकता है। और जैसे ही कोई और अपडेट निकल कर आती है हम आपके लिए जरूर लेकर आएंगे। तो चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर ले, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। अब हम आपको मिलते हैं किसी और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you.